आज मैं फिर से आपके साथ एक मिल्शेक की रेसिपी शेयर करूंगी यह बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है और इसे हम कोको पॉडर से बनाएंगे तो चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं सबसे पहले हम मिक्सी का एक बड़ा जार लेंगे और उसमें हम एक चम्मच कोको पॉडर डाल देंगे दो चम्मच शक्कर डालेंगे मीठा आप आपके इसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो दो आइस क्यूप डालेंगे और एक गलास थंदा तूट डालेंगे और एक चम्मच चॉकलेट सीरप डाल देंगे इसके बाद हम इसमें एक कफ वेनिला आइस क्रिम डाल देंगे और सबसे लास्ट में हम इसमें मलाई डालेंगे मलाई डालना यहाँ पर ऑप्शनल है इसको ढखकन लगा देंगे और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे इसे बहुत ही स्मूध तरीके से हमें ग्राइंड करना है तो यह देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है तो अभी हमें एक काच का ग्लास लेंगे और इसे थोड़ा सा डेकॉरेट करेंगे चॉकलेट सीरप से ग्लास को ज़रूर डेकॉरेट कीज़े क्योंकि मिलशेक इसे बहुत अच्छा लगता है तो इसमें हम मिलशेक डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा वेनिला आइसक्रिम डालेंगे और सबसे लास्ट में हम इसके उपर डालेंगे चॉकलेट सीरप तो यह देखिए हमारा यम्मी कोको मिलशेक बंद के तैयार है इस मिलशेक को एक इस तरीके से जरूर बनाई है अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक शेर और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना ना भूले और में मिलूंगे आपको एक नए रेसिपी के साथ